हलो फ्रेंग्स स्वागत आप सभीका हमारे यूट्यूब चैनल आई लव सेल्स काइड नो मोटिवेशन ओनली एक्शन पिछले कुछ दिनों से हमारे पैरे पैरे विवर्स ने कमेंट करके बूला था कि FMCG प्रोड़क के बारे में कुछ वीडियो बनाओ शेयर करो तो FMCG का प्रोड़क क्या है? FMCG क्या है? थोड़ा सा उसके बारे में पहले जान देते ही FMCG जो है तो वो है Fast Moving Consumer Goods FMCG चोथा ऐसा सेक्टर है जो इंडियन एकनोमी का largest सेक्टर माना जाता है और यह FMCG प्रोड़क शॉर्ट स्पैन में तैयार होकर, डिस्टूबिट होकर, मार्केटिंग होकर, कंजुम भी हो जाता है FMCG जो है यह B2B और B2C दोनों में सेल कर सकते हैं B2B मतलब बिजनेस टू बिजनेस, B2C मतलब बिजनेस टू कंजुमर अगर आप होलसिर और डिस्टूबिटर को सेल कर रहे हैं, तो यह B2B बिजनेस हुआ अगर आप end user को end consumer को सेल कर रहे हैं, तो यह B2C बिजनेस हुआ इसमें low profit margin जरूर है, लेकिन high value sell है, bulk में sell है आई अब देखते हैं कि FMCG प्रोड़क के कुन से कुन से types है क्लीनिंग प्रोड़क्ट्स है बेकिंग सोडा ओवन क्लीनर विंडो ग्लास क्लीनर कॉस्मेटिक्स और टॉयलेटरीज जिसमें हेर केर प्रोड़क्ट्स आते है कॉंसेलर, टुटपेस्ट सोब ओफिस सप्लाइज में पेइन, पेंसिल, मार्कर यह FMCG में आते है मेडिसिन भी FMCG में आते है एस्पिरिन, पें रिलिवर्स और ऐसे कुछ मेडिसिन इसमें आते है जो विदाट प्रिस्क्रिप्शन मेडिकल में हमें इजिली अविलेबल होते है फ्रेश फूड्स, फ्रोजन फूड्स ड्राइग गूड्स यह भी FMCG में आते है जिसमें फ्रूट्स विजिटिबल्स, कैरेट्स, नर्ट्स बिग गूड्स भी इसमें आते है लाइक कुकीज, ब्रेड्स फिर्मरेजिस भी इसमें आते है बोटल वटर इनर्जी ड्रिंक्स, जूसेस FMCG में आते है प्रोशेस फूट्स, लाइक चीज चीज के बनाए हुए अलग-अलग प्रोड़क्स यह FMCG में आते है प्रिपेर्ड मिल्स जिसमें रेडि टू इट मिल्स हमें मिलते है, मार्केट से यह सारे टाइप्स जो है यह FMCG के टाइप्स है कुछ हद तक अलग-अलग होती है इसमें सबसे पहले हमें हमारे FMCG प्रोड़क्स का end user कोन है यानि consumer कोन है उसे identify करना होगा उसके साथ-साथ उस consumer के पास हम लोग कैसे पहुँचे उसे identify करना होगा like wholesaler, distributor, super stockist इसके बाद आपको जिस एरिया में sell करना है उस एरिया में आपके competitor का study करना होगा कि competitor का sell कितना है कितना sell वो quantity में करता है कितने volume में sell करता है ये आपको देखना होगा पूरी details तो आपको नहीं मिलेगी लेकिन approximately figure आप पता कर सकते हो जिससे आपको study करने में आसानी होगी और सबसे important आपको competitor उस एरिया में उस जोन में कहा कहा नहीं पहुच रहा है उस एरिया को आपको identify करना होगा और उसी एरिया को आपको पहले target करना होगा और उसके बाद में आपको ये बे identify करना होगा कि आपके competitor की weakness क्या है आपके खुद का मार्केटिंग प्लान तयार करो जिसमें मार्केटिंग से लेके मार्केट से पैसा रिकोवरी होने तब का पूरा प्लान होना चाहिए और इसमें इंपोर्टन और एक बात है कि आपके प्रोड़क की इन्वेंटरी और वेरहोस मैनेजमेंट बहुती परफेक्ट होना चाहिए सेल्स और मार्केटिंग का जब आप प्लान कर रहे हो तब आपके पास आपको कुन से स्टेट में काम करना है उस स्टेट का मैप आपके पास होना चाहिए उस स्टेट में कितने जिले है उन जिलो के नाम और उनका मैप भी आपके पास होना चाहिए उन हर एक जिलो में कितने तेहसिल या तालुकाज है उनके मैप भी आपके पास होने चाहिए इससे क्या होगा कि आपको समझ में आ जाएगा कि आपका वर्किंग एरिया कितना है इसमें आपके सेल्स पर्सन आपके बंदे कितने काम करने वाले है लाइक इसा समझो कि दो तेसील पास-पास में है तो वहाँ पे दो बंदों को रखने की जग़े आप एक बंदे से काम चला सकते हो यह आसानी होगी किस एरिया में आपके सुपर स्टॉकेस होने चाहिए डिस्टूबिटर होने चाहिए होलसेर होने चाहिए ताकि आपके end user तब आपका product कम transportation cost में पहुचना चाहिए क्योंकि क्या है कि इसमें profit of margin तो बहुत कम है तो आपको इन सारे चीजों का खयाल रखना बहुत जरूरी है I hope आपको यह सारी बाते नया product sale करने के लिए FMCG का समझ में आई होंगी और इससे आप satisfy हुए होंगे अगर आपको कुछ दिक्कत आती है तो आप मुझे comment करके बोल सकते हो और FMCG का product sale कैसे increase किया जाए इसके बारे में discuss करेंगे आगे की वीडियो में तब तक नमस्ते फिर मिलेंगे